हेलो एवरिवान गुड मॉर्निंग विल्कम वेक टो चैनल गुड मॉर्निंग तो आप सब कैसे हैं आये होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे तो आज है क्या है त्यूस्टे और अभी टाइम हो रहे हैं आठ बीस होने वाले चलो तो अभी बाबु को मैं दे देती हो खाना नासता है रूटी और दाल उसका फेबरेट इधर है यह आजा चलो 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 चला जाई है मैं बाबु के लिए टीबी चला दूंगी फिरो काटून देखते देखते अपना खाएगा रिमोट है अपके पास है क्या है यह बाबा यह लड़का इसको यह क्यों रख्यों रख है और देख सकते हैं कितना ज्यादा धूप आया हुआ है तो मस्त लग रहा है और हमारा बेडरूम का हालत ऐसे कैसे है जैसे कि तैसे ही है और अभी मैं यह सबको नेकालूंगी और इससे पहले है मैं फिल्टर में पानी भरूंगी इसके बाद पानी लाओंगी और इसके बाद बाकी सारा काम जो भी है सारा कुछ पड़ा हुआ है तो बस चलिए कंटीनियो रही है ब्लोग पर अभी बज़ रहे हैं दो बजने वाले हैं 20 मिनिट बाक्य है तो अभी तक हमारा खाना तय नहीं हुआ है अब बनी रही आरी को काम करते कर ते इतना जादा लेट हो गया कि हम नब सकता हुए जोड़ा दोर सब्सक्राइब भूंद बूख लग रहे कि नहीं है मैं ज्यादा कुछ नहीं बना रहे है अभी दालए डाल में इस बचूप बना देते हैं रोज रहा है सक बाबु का शिकन लेखती है मैं सोचरी हूँ किया मेरे लिए ने दाल है रखागी है बंदा को प्यालू बज ये कर लोगा बोजिया का लिये लाय थे लुट है। महीं आप सो ये थे तभी अप्सो ये तभी तभी किसे बताऊ हूं ओ ये वाला ये वाला का बोले संजे मरके परकें लेख लेकिन साइड देशाइमें ताह ना बोचरें आपके निए अप्रूट्स का यह है याद करो किंडल मिलता है कभी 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 ने रोजी मिलता है मुझे दुखान याद है हां हां अच्छा यह पर पहले सेलर से रहते हैं और पास में यह बहुत बड़ा दुखान है तेल आटा सब मिलता है और यह यह भी मिलता है और किंडल केंडी हां ओभी में सकता है ना लालीपोप पतारी बैरे नहीं मिलेगा बैरे को भी मांगा नहीं चाहिए चोकस भी मिलता है अपका तो चोकस भरा पड़ा है अंदर नहीं है का ओ आई ब्रीवान गुड़ इविनिंग तो आज फीद से हम जा रहे बाहर और आज हम जा रहे हैं मेडिकल क्योंकि बाबु का खांसी विसे ज्यादा तो नहीं कर रहा है लेकिन सुबो जब ठंडी-ठंडी हावा आती है ना तो थोड़ा से भी ठंड लग जाता है तो खांसने लग जाता है जिसे स्वया होता है तो ठीक है अगर उठा लिया तो खां कि जब खांसता है बक्की तेम ठीक है दिन में भी कभी कभार रहा है तो इसलिए में बोल लेते कि चलो दिखा क्या आते हैं और बस होई है और देखते हैं कब तो आते हैं हम तो रेडी हो चुके है छे-च्वालिस काल जैसे ही इतना ही ताइम हो रहा है क्या हुआ तप आग अब नहीं होना बिल्कुल नहीं पतानी क्या कर रहा था यह दर बाजा में अपना सरपीट क्या है तो बस हम लोग रेडी हो चुके हैं चली यह नहीं करता है यथा मेंने पापा सुझ करें है तो अभी हम आए है सजजे मार्केट और यहां पर हम ले रहे हैं मचली क्यूंकि हां हम लोग मेडिकल जाएंगे तो हमारे आता है यह सौफ नहीं रहेंगे चले जाएंगे तो इसलिए हम पहले सब ले रहें फिर जैंगे मेडिकल है ना तो काट के दे रहे हैं आपर और यहां पर हम खड़े हैं खड़े नहीं होंगे तो लेट जाए हम बताओ यह पर मैं सोझाओ फिर आपको कैसा तकलिफ हो रहा है सब बताना डक्टर को ठीक है मजी अचानक से खजली होते हैं अच्छा यह तो है यह नहीं उत्रेगा तो में क्या करूं आजा उत्रो बाबा है अच्छा पहुंच गया हम चलो तो अब हम आए हैं फुलो की दुकान में दो बुक्चे बनवा रहे हैं हम चोटा चोटा है ओ यह बड़ है न अभी तक हम वापस आ चुके हैं घर आने के बाद कपी टाइम होगी नौ बजने वाली अभी तो हम आड़ बजे को ही आ गये थे हैं और यह भी साथ में लेगा है मूँ रहा है तो मैं अभी जब्बे में भरूंगी यह सब और हम चेंज नहीं के हैं क्योंकि अभी हम फिर से जाएंगे और अभी जाएंगे हम स्टेजन तो कोई आने वाला है तो उसको रिसीब करने के जाएंगे तो इसलिए हैं यह सर्प्राइज है बाबु बोल रहे हैं कि सर्प्राइज देंगे दोस्तों को आप लोगों को हैंना कोई सर्प्राइज नहीं है मचली लेके आएं तो उसका मचली का सब्जी और तावल बना के फिर हम लेने के लिए जाएंगे कौन आ रहे हैं वह नहीं बता रहे हैं लेकिन अब पानी है पिटा आप मत आया करो ना जब पहनने के लिए बोला तो इस्टेशन देखने जा रहे हैं तो चलिए हम खाना बना लेके फिर कब निकलते हैं तो हम अभी निकल रहे हैं बहुत जदा ठाट रहे तो इसलिए पुरा दख दखा के जा रहे हैं बाबू पहन लो फिर चला चला नहीं देग रहे हैं अरब पह बना दो ना वरके बना नहीं देगा जा रहे हैं चला चला कि ताल そि एली को भी जूला। कि भीत वो झाल कि भीतो discomfort सबाइब भीड़को तो हमें अटो मील गई अभी हम निकलेंगे मैं इधर से चड़ती हूं चलो साइड जा अंधेरा अहां अहां बाइक तिमीन चलों द रहे हैं अंगे रभांग में यह तो बाबू बीच में बैटो बूर ठांड़ जा रहे हैं भीजू अला रहा है कि इते वाने होगे कि इते वाने कोगे बजो जो डिखने है केम रह में देख्वारा हूं में दूल से बीख्वारा हूं तो आज नेक्स्ट है काल आने के बाद यारा बज गया थे हमारे पुंच्टे पुंच्टे और ठंड ही काल तो कुछ ज्यादा ही लग रहे थी और वह बहुत दूर से जर्नी करके आया थे तो इसलिए हम ज़्ली लिखाना खा लिए और रेस्ट कर लिए तो चलो ब्लोग इंट कर देते हैं मिलते हैं नए ब्लोग के साथ तब तब के लिए आप लोग अच्छे से रहे खुश रहे और यहनों ने अभी तब सब्सक्राइब नहीं कि अफ्लीक कर दिजिएगा था सब्सक्राइब अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर दो बस तो चलो बाइबा है